2017 के जी जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में ही Rishi Kapoor ने अपनी जिंदगी से जुड़ा एक दिलचस्प किस्सा सुनाया था। किस्सा उस वक्त का था जब फिल्म मेरा नाम जोकर के लिए National Award उन्हें मिला था और वो अवार्ड जब Prithviraj Kapoor ने देखा तो उनकी आंखें आंसुओं से भर गई।
मैं अपना एक हादसा नहीं किस्सा सुनाता हूँ। I have an anecdote to share with the audience. I worked in a film called Mera Naam Joker और इस फिल्म के लिए मुझे नेशनल पुरस्कार मिला था। तो उस वक्त दादाजी तो थे, पिताजी भी थे। मुझे जब नेशनल पुरस्कार मिला, मैं 16 साल का था, तो मैं वो पुरस्कार लेके मैं अपने घर गया। तो मेरे पिताजी ने कहा कि आप वो पुरस्कार लेके अपने दादाजी के पास जाओ और उनको दिखाओ। मैं पहुंचा वहां, दादाजी के यहाँ, पुरस्कार दिखाया, उन्होंने माथे पे लगाया, उसे चूमा और उनके आंखों में आंसू आ गए। मुझे घबराहट हुई कि मेरे से कोई गलत काम हो गया कि वो रोने लगे या क्या हुआ। लेकिन जो बात उस वक्त उन्होंने कही मुझसे, आज मुझे उस बात की तमीज और समझ आती है। उन्होंने ये कहा था कि राज ने मेरा कर्जा उतार दिया तुझ पर, यानी कि मैं एक्टर बन गया। ये दूसरी पीढ़ी में एक बात चली गई कि राज ने मेरा कर्जा उतार दिया। मुझे उस वक्त तो समझ नहीं आया था, लेकिन जब मैंने जाके कहा तो मेरे पिताजी बड़े इमोशनल हो गए। लेकिन ये बहुत बड़ी बात थी कि मुझे उनका आशीर्वाद मिला।
No signal, no worry. Presenting Zee News app with live TV, latest updates and expert opinion available on Google Play and App Store. Download it now.